Yeah, so hello everyone, Hitesh here, and today we're gonna talk about a new released web series called Cabinet of Curiosity. इस सीजन के टोटल आठ एपिसोड हैं, लेकिन इसकी सबसे खास बात यह है कि कोई भी एपिसोड किसी भी दूसरे एपिसोड के साथ इंटरकनेक्टेड नहीं है, यानी कि हर किसी की स्टोरी इंडिविजुअल है। हाल ही में मैंने एक मूवी को एक्सप्लेन किया था जिसका नाम था दी पॉप्स एग्जॉर्सिस्ट। ये एक Horror मूवी थी और आप लोगों का रिस्पॉन्स उस पर बहुत अच्छा आया था और काफ़ी बेहतरीन कमेंट्स भी आए थे, जिनमें ये शामिल था कि आप प्लीज़ Horror मूवीज़ को भी हमारे सामने पेश किया कीजिए, क्योंकि अभी तक सुपर हीरो जॉनराज ही मैं आपके लिए लेकर आया करता था। लेकिन एज you know guys कि हमारा मोटो है जैसी आपकी डिमांड वैसा मेरा काम। तो यहाँ पर कुछ Horror मूवीज़ आप लोगों के लिए। आज जिस स्टोरी को हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं उसका नाम है lot 36। So now without wasting any time चलिए आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ, जिसकी शुरुआत में हम एक शख्स को देख पाते हैं जो कि मीट काटते हुए टीवी देख रहा था। इस वक्त टीवी पर एक न्यूज आ रही थी जहां पर अमेरिकी पॉलिटिशियंस ये कह रहे थे कि हमारे फाइटर जेट्स ने ईरान और इराक पर बम गिराकर उसे खत्म करने की तैयारियां कर ली है। और इसी दौरान उस बूढ़े शख्स को हार्ट अटैक आ जाता है और वो वहीं पर गिरकर मर जाता है और जो पीसेस मीट के वो काट रहा था वो उसी के ऊपर ही गिर जाते हैं। या हम उसकी टेबल पर रखी एक चाबी को देख पाते हैं जिसके ऊपर 36 नंबर लिखा हुआ था जो कि एक लॉट की थी। जिसके बाद हम एक ऑक्शन को देख पाते हैं, यहाँ पर कुछ पुराने स्टोरेज रूम्स की नीलामी हो रही थी। अगर बात करी जाए इंडिया की तो हम लोग हमारे घर में जितना भी फालतू का सामान होता है उसे टांड पर रख देते हैं या फिर किसी स्टोर रूम में रख देते हैं, लेकिन अमेरिका और बड़े बड़े शहरों में इनके पास इतना ज़्यादा फालतू का सामान होता है कि इन्हें रेंट पर एक अलग से स्टोरेज रूम परचेज करके उनमें सामान डालना पड़ता है और साथ ही हर महीने उसका पैसा भी पे करना पड़ता है। अगर रेंट पे नहीं करेंगे तो उस स्टोरेज रूम की नीलामी हो जाती है। या हम एडी को देख पाते हैं जो इन सभी स्टोरेज रूम्स की बिडिंग लगा रहा था, जहां पर नंबर आता है सबसे पहले लॉट 36 का। अब यहाँ व्यूअर्स को पता चलता है कि ये लॉट उसी बूढ़े शख्स का था जिसकी थोड़ी देर पहले कहानी में डेथ हो चुकी थी। बोली लगाई जाती है सौ डॉलर से, जिसके बाद अमाउंट बढ़ता जाता है और फाइनली निक नाम का एक शख्स उस लॉट को चार सौ डॉलर्स में खरीद लेता है। इसे खरीद कर वो जब खोल कर देखता है तो उसे लगता है कि इस लॉट की साइज थोड़ी छोटी है। अब यहाँ पर ये जो स्ट्रक्चर था ये 1945 में बनाया गया था, जहाँ पर वर्ल्ड वॉर टू के दौरान सैनिक रहा करते थे। किसी का साइज छोटा था तो किसी का बड़ा था। जाहिर सी बात है अगर स्टोरेज रूम ज्यादा बड़ा होता, उसमें ज्यादा चीजें होती तो निक बहुत सारी चीजें बेचकर अपना कर्जा चुका सकता, क्योंकि उसके पास एक टॉम नाम के शख्स का बार बार कॉल आता रहता है जो कि उससे करीब बारह हजार डॉलर मांगता था। निक उससे कहता है कि उसने जस्ट अभी एक स्टोरेज रूम खरीदा है, अगर उसमें से कुछ खास सामान निकला तो उसे बेचकर धीरे धीरे करके उसके पैसे चुका देगा। निक आकर एडी को एक्स्ट्रा पचास डॉलर भी देता है, क्योंकि हमेशा से ही एडी उसके लिए बेस्ट स्टोरेज रूम्स ढूंढ कर लेकर आता था। और जैसे ही निक ने अपनी बोली लगाई तो एडी ने उसे फाइनल भी कर दिया। इससे हम ये देख पाते हैं कि ये दोनों पुराने दोस्त हुआ करते थे। तभी एडी निक को एक बात बताता है कि इधर आओ, टीवी में देखो, जो लॉट तुमने अभी खरीदा है ये एक बूढ़े शख्स का हुआ करता था। इस शख्स ने ये स्टोरेज रूम 1945 से ले रखा था और तब से वो हर रोज यहाँ पर आता था। उसके हाथ में एक हमेशा बैग हुआ करता था। वो कूदते कूदते उस स्टोरेज रूम में जाता और थोड़ी देर बाद जब वापस बाहर आता तो उस बैग में कुछ नहीं होता था। मुझे तो लगता है कि उस इंसान ने वहां पर कुछ छिपा कर रखा था। निक के वहां से चले जाने के बाद में एमिलिया नाम की एक औरत वहां पर आती है और एडी से कहती है कि मैं पिछले कई सालों से अपने स्टोरेज रूम का पैसा भरते आ रही थी, लेकिन मुझे कल ही खबर चली कि आपने मेरे उस स्टोरेज रूम की नीलामी कर दी। जिस पर एडी कहता है कि हमने आपको दो महीने पहले नोटिस भेजा था। एमिलिया कहती है कि हमारे एड्रेस पर नोटिस आता ही नहीं है, मुझे वो नोटिस मिला ही नहीं तो आखिर मैं उसका रेंट कैसे भरती। उस स्टोरेज रूम में मेरी कुछ पुरानी यादें हैं, मुझे बस वहां से उन फोटोज को लेने दीजिए, बाकी सब कुछ रख लीजिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए। जिस पर एडी कहता है कि आपका स्टोरेज रूम कुछ टाइम पहले उस निक नाम के शख्स ने खरीदा था जो कि अभी वहां से जा रहा है, आप चाहें तो उससे एक बार बातचीत कर सकती हैं। एमिलिया भागती हुई निक के पास आती है और कहती है कि कुछ टाइम पहले तुमने एक यूनिट परचेज करी थी, उसके अंदर मेरा बहुत सारा सामान पड़ा था। हालांकि मैं तुमसे उस यूनिट के पैसे तो नहीं मांगूंगी, मगर मेरा उसमें कुछ इंपॉर्टेंट सामान पड़ा है, मुझे बस वो वापस लेने दीजिए और मैं यहाँ से चली जाऊंगी। जिस पर निक कहता है कि तुम्हारी गलती, तुमने अगर उसका किराया नहीं भरा तो अब वो नीलाम हो चुका है, नाउ दैट्स माय प्रॉपर्टी. और यहाँ पर निक एमिलिया से बहुत ज़्यादा रूड होकर बातचीत करता है, जिस पर एमिलिया कहती है कि तुम नर्क में सड़ोगे। उस समय निक एमिलिया की बातों पर गौर नहीं फरमाता और वहां से अपने दूसरे काम को करने के लिए निकल जाता है। वो सीधा पहुंचता है अपने लॉट 36 वाली यूनिट पर और जब वो अपने इस नए स्टोरेज को चेक करता है तो उसे वहां पर बहुत ज्यादा महंगी तो नहीं लेकिन दो एंटीक कुर्सियां मिलती है। इसी के साथ वो एडी को कंप्लेन भी करता है कि इस यूनिट की स्पेस बहुत कम है, मुझे इस बार कम सामान दिया है तुमने। जिस पर एडी वही सेम चीज उसे दोहराता है कि ये पुरानी है, यहाँ पर कुछ यूनिट्स छोटी हैं तो कुछ ज्यादा बड़ी हैं। अब इस जगह की सबसे अलग बात ये थी कि यहाँ की लाइट्स एक मीटर पर चला करती थी। मीटर को एक बार घुमाने पर पांच मिनट की लाइट जलती थी और उसके बाद ऑटोमेटिकली बंद हो जाया करती थी। जब एडी वहां से उन सामानों को बेचने के लिए जाता है तभी वहां पर टॉम के कुछ गुंडे आकर एडी को बहुत मारते हैं। अधमरी हालत में निक वापस से एडी के पास आता है, जहां पर एडी उसे कहता है कि अगर तुम्हें इस पुराने सामान की अच्छी कीमत चाहिए तो तुम्हें अगाथा से मिलना चाहिए। अगाथा जो कि पुराने Horror रिचुअल्स किया करती थी, हो सकता था कि वो इन सामानों के ज्यादा बेहतर पैसे दे दे। निक बिना वक्त गवाए सीधा अगाथा से मिलने के लिए पहुंचता है। इस वक्त निक के पास में एक कैंडल स्टैंड, कुछ चेयर्स और इसी के साथ में एक गोल टेबल था, जिस पर अगाथा बताती है कि ये एक सियॉन्स टेबल है। इस टेबल की मदद से किसी भी भूत प्रेत आत्मा चुड़ैल को बुलाया जा सकता है। पुराने टाइम में लोग इसकी मदद से उन आत्माओं से संपर्क किया करते थे, लेकिन निक को इन सभी चीजों में कुछ भी इंटरेस्ट नहीं था। उसे तो बस इन चीजों के बदले अपने पैसे चाहिए थे। लेकिन दिक्कत की बात ये थी कि अगाथा नहीं जानती थी कि इन चीजों के बदले उसे कितना पैसा देना चाहिए, इसलिए वो वहां पर एक एक्सपर्ट को बुलाती है जिसका नाम था रोलैंड। अब जैसे ही रोलैंड यहाँ पर आकर इस गोल सियॉन्स टेबल को देखता है तो वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है, क्योंकि उसे भी पुराने रिचुअल्स के बारे में बहुत हद तक मालूम था। और वो जब इसके सीक्रेट कॉर्नर्स को टच करता है तो उसमें से उसे तीन किताबें मिलती है। इनका नाम था डेमोनिक बुक्स। इन बुक्स को देखकर रोलैंड काफ़ी ज़्यादा खुश होता है और बताता है कि इन किताबों के टोटल चार एडिशन निकले थे, तीन यहाँ पर मौजूद है, अगर एक और एडिशन होता तो इस पूरे को मैं खरीद लेता। तो निक पूछता है कि तुम मुझे इसकी क्या कीमत दे सकते हो, जिस पर रोलैंड बताता है कि सिर्फ चौथा एडिशन ही इसकी वैल्यू को बढ़ा सकता है। तो इन सभी टोटल चीजों के बदले मैं तुम्हें तीन लाख डॉलर्स दूंगा, यानी कि इंडिया के हो जाते हैं करीब साढ़े चौबीस लाख रुपए। और वैसे भी निक के सर पर करीब बारह हजार डॉलर का तो कर्ज था ही था और उसे वैसे भी अपनी जिंदगी से बहुत ज्यादा उम्मीदें थीं, तो इन पैसों को कमाने का मौका निक अपने हाथों से नहीं गंवाना चाहता था और वो उसी वक्त रोलैंड को अपने साथ लेकर लॉट 36 की ओर निकल जाता है। रास्ते में जाते वक्त रोलैंड निक से कहता है कि तुमने जिससे ये यूनिट खरीदी है मैं उस शख्स को जानता था। वह शख्स काफी लालची किस्म का था, यहाँ तक कि उसने Horror रिचुअल्स करके आत्माओं को अपने कब्जे में किया और फिर बहुत अमीर भी बन गया। लेकिन धीरे धीरे करके वो एक डीमन का पुजारी बन गया और उसे खुश करने के लिए उसने अपनी बहन की बलि भी चढ़ा दी। उस लेडी का नाम था डॉटी वॉलमर, जो कि पिछले कई सालों से मिसिंग थी। निक को भी अब उसकी बातों पर भरोसा हो चुका था कि जो भी ये शख्स कह रहा है वो सब कुछ सच है। जिसके बाद ये दोनों सीधा पहुंच जाते हैं उस स्टोरेज रूम की ओर। वहां का दरवाजा खोलकर जब ये स्टोरेज को चेक करने लगते हैं तो रोलैंड भी वही बात कहता है कि ये यूनिट इतनी छोटी कैसे है, इसका मतलब इसके पीछे जरूर कोई ना कोई दरवाजा होगा या फिर ये वाली यूनिट इंटरकनेक्टेड होगी। ये दोनों बारी बारी से उस कमरे की तलाशी लेने लगते हैं, हर जगह को बहुत अच्छे तरीके से छानते हैं। इसी दौरान निक को एक सीक्रेट गेट मिलता है। अब जैसे ही उस गेट को खोलते हैं उसमें से बहुत बुरी बदबू आती है, सांस लेना भी मुश्किल हो चुका था। लेकिन रोलैंड को लग चुका था कि वो पुराना ओनर यहाँ पर कोई बहुत इंपॉर्टेंट चीज छिपा कर गया होगा, इसलिए उसने इंटरकनेक्टेड यूनिट ली। आगे और अंदर जाने पर उन्हें एक और बड़ा चेम्बर दिखाई पड़ता है जिसके अंदर एक गोला बना हुआ था और उस गोले के अंदर एक लाश पड़ी थी और जो बुरी बदबू इन्हें आ रही थी वो इसी लाश से ही आ रही थी। और यहाँ पर हम व्यूअर्स को पता चलता है कि वो लाश और किसी की नहीं बल्कि डॉटी वॉलमर की ही थी, जो कि आज से करीब पचास साल पहले गायब हो चुकी थी। इसी के साथ हमें ये भी पता चल चुका था कि वो बूढ़ा शख्स हर बार मीट को काट काट कर इसी डीमन के लिए लाता था ताकि उस डीमन से अपने सारे काम करवा सके और वो उसे नुकसान भी ना पहुंचाए। वहीं पर उसकी डेड बॉडी के पास में वो फोर्थ वॉल्यूम भी मौजूद था।
जो कि इस पूरी सीरीज को बहुत ज्यादा खास बना दिया करती थी। इस फोर्थ वॉल्यूम की सबसे यूनिक बात ये थी कि इसके यूज करने के बाद में अगर बाय चांस गलती से डीमन आजाद हो गया तो ये बुक हमेशा हमेशा के लिए जल जाती थी और जाहिर सी बात है अगर बुक जल गई तो डीमन को फिर मारा भी नहीं जा सकता था। रोलैंड उसे कहता है कि किसी भी चीज को छूना मत, लेकिन गलती से निक का पैर उस गोले पर आ जाता है और वहां का सिंदूर हट जाता है और तभी वो डेड बॉडी जिंदा हो जाती है और सबसे पहले रोलैंड को ही अपना शिकार बनाती है। यहाँ पर निक कैसे तैसे अपनी जान बचाकर भागता है, लेकिन हर बार लाइट्स ऑफ हो रही थी। तभी वो मीटर घुमाता है और पांच मिनट के लिए लाइट्स आ जाती थी। वो कैसे भी करके वहां से निकलना चाहता था, लेकिन उसे हर जगह वही डीमन ही दिखाई पड़ रहा था। एट द एंड वो फाइनल गेट तक पहुंच जाता है, लेकिन बाहर ताला लगा था। वहां पर निक दूर खड़ी एमिलिया को देख पाता है और उससे अपनी मदद की भीख मांगता है। वो उससे कहता है कि तुम्हें जितना पैसा चाहिए, तुम्हें जो चाहिए मैं दूंगा, बस इस गेट को खोल दो, मेरे पीछे एक बहुत बड़ी प्रेतात्मा लगी है। लेकिन अब जैसा कि उस टाइम निक ने एमिलिया के साथ बहुत बुरा बर्ताव किया था और उससे काफी रूड बातचीत करी थी, तो एमिलिया उसे उसी डीमन के साथ छोड़कर वहां से चली जाती है और वो डीमन निक को खा जाता है। और इसी के साथ कैबिनेट ऑफ क्यूरियोसिटी का फर्स्ट एपिसोड यहीं पर खत्म होता है। इसका सेकंड एपिसोड भी मैं जल्द ही लेकर आऊंगा। सो तब तक के लिए keep watching and stay safe. मिलते हैं अगले वीडियो में।